कभी अपने घर में तो कभी पड़ोसी देशों से घिरे इसराइल की मुश्किले दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है एक और जहां पहले हमास के लड़ाकों ने इसराइल पर सेंकडों मिसाल दाक कर दहला दिया था तो वहीं अब इरान भी इसराइल पर इसकदर हावी हो रहा है मानो दोनों देशों ने एक दूसरे के खात्मे की कसम खा रखी हो 24 अपरेल को इरान ने इसराइल पर इसकदर हमला किया जैसे आसमान में आतिश बाजी हो रही हो इरान ने तीन सो से ज्यादा मिसाले दाख कर इसराइल को ऐसी चुनौती दी कि बौकलाए इसराइल ने कभी इसकी कल्पना तक नहीं की होगी हाला कि इसराइल ने दावा किया था कि उसके एर डिफेंस सिस्टम और अमेरिकी युदपोतों ने 99 फीजदी हमलों को इंटरसेप्ट कर लिया था इसके बाद से दोनों देशों के बीच तनाव चरम पर पहुँचा है इस बीच वेस्ट बैंक और इसराइल के बीच स्थित जूडियन रिगिस्तान के अराद इलाके में एक बैलेस्टिक मिसाइल के विशाल कायट तुकड़े मिले हैं दावा किया जा रहा है कि ये इरान की ओर से छोड़ी गई मिसाइलों का ही मलबा है इसराइली सेना ने भी अपनी सरजमी पर इरानी हत्यारों के टुकड़े मिलने की पुष्टी की है बताय जाता है कि इस हमले के बाद दक्षिन में खोजी गई ये पहली मिसाइल नहीं है डेड सी में भी इसी तरह की मिसाइलों के कई टुकड़े देखने को मिले हैं इन मिसाइलों के मलबे मिलने से कई सवाल भी उठने शुरू हो गए है साथ ही IDF प्रवक्ता के दावों को चुनोती भी दी जाने लगी है कि जमीन पर मिसाइले अभी भी कैसे पाई जा रही है खास्तोर से तब जब IDF प्रवक्ता ने इरान के हमलों के बाद खुलासा किया था कि इसराइल के शक्ती शाली एर डिफेंस सिस्टम ने 99 फीजदी इरानी हमलों को रोग दिया था बताया जा रहा है कि IDF ने इरानी हमले से इसराइल पर उठ रहे सवालों के चलते डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की और इरानी हमलों को असफल करार दिया इसराइली न्यू जजजनसी दजरुसिलम पोस्ट की खबर के मुताबिक इस हफते मिली मिसाइल इरानी इमाद है जो हैवर शेकान के साथ हमले में इस्तिमाल की गई दो परकार की बैलेस्टिक मिसाइलों में से एक है इमाद पुरानी शायब तीन मिसाइल का लेटेस्ट वर्जन है जो खुद उत्तर कोरियाई रोडॉंग पर बेस्ट है दावा है कि इरान ने इस्राइल पर तकरीबन 110 बैलेस्टिक मिसाइले दागी थी बहराल इस्राइली सेना इन इरानी मिसाइलों का मलबा इखटा करने में जुट गई है बताय जा रहा है कि तहरान की रक्षा तकनीक के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए इनका अध्यान करने की योजना है बता दे कि इरानी हमले के कुछ दिनों बाद एक रिपोर्ट में IDF प्रवक्ता के हवाले से सुविकार किया गया था कि कुछ इरानी बेलेस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम से बच निकली थी जो निवातिम एरपोर्ट पर गिरी थी जिस वज़ा से वहां कुछ नुकसान पहुचा था कि लिएृ कर दोगिशन प्रेवा से वहां कुछ नुकसान वहां कि भी एर खिएदया दस्ताइब्स तरह कार गिवाड़ जिकली प्यकिपल्ड़ का वहां का रहां कि लिए। झाल झाल